दोस्तों आज के वीडियो में हम ये सीखने वाले हैं कैसे आपको अपने voter id card को डिलीट करना है। अगर आपके एक से ज़्यादा voter id card बन चुका है और आपको voter id card का नंबर जो है अलग-अलग मिला है तो आपको एक दूसरे voter id card को डिलीट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गवर्नमेंट के रूल के मुताबिक आपके पास दो अलग-अलग डॉक्यूमेंट होना गैरकानूनी है और ये इलीगल है, आपके ऊपर केस भी हो सकता है। तो ध्यान रखिएगा, अगर आपके पास भी दो डॉक्यूमेंट हैं तो आपको सबसे पहले दूसरे को डिलीट करना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों हम सबसे पहले यहाँ पर दो तरीके सीखेंगे। सबसे पहले कि आपको पता कैसे करना है आपके एक voter id card है या फिर दो voter id card है, और दूसरा तरीके में हम ये सीखेंगे कि अगर आपने पता लगा लिया कि आपके एक से ज़्यादा voter id card हैं तो उसके बाद आपको दूसरे जो duplicate voter id card है उसको आपको कैसे डिलीट करना है। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, तभी आप समझ पाएंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar tech. तो चलिए दोस्तों चलते हैं डायरेक्टली फ़ोन की स्क्रीन पर और आपको step by step complete process बताते हैं। अब दोस्तों आप देख पाएंगे हम आ चुके हैं अपने फ़ोन की स्क्रीन पर। अब आपको सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर में जाना है और आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, वोटर हेल्पलाइन। और जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे, ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा, Disclaimer. तो नीचे आप देखिएगा I agree का एक ऑप्शन है, आपको इस बॉक्स को टिक करना है। टिक करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा। तो आप यहाँ पर स्किप लॉगिन पर क्लिक कर देंगे और जैसे ही आप स्किप लॉगिन पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने ऑप्शंस खुलकर आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर देखिएगा, अगर आपका duplicate voter id card है तो इसके लिए आपको सबसे पहले वोटर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, सबसे पहला वाला जो ऑप्शन है। और जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस नज़र आएंगे। तो यहाँ पर आप देखिएगा सेकंड लास्ट वाला है डिलीटेशन form 7। तो आपको यहाँ पर डिलीटेशन form 7 पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको यहाँ पर अपना फुल नेम टाइप करना है और उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करना होगा। उसके बाद let's start पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर को एंटर करना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके नंबर पर एक ओटीपी आएगा और उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिलअप करना है। हमारे पास ओटीपी आ चुका है, चलिए हम इसको फिल करते हैं और अब हम इसको यहाँ पर वेरीफाई पे क्लिक कर देते हैं। अब दोबारा से यहाँ पर एक और पेज खुलकर आएगा, let's start पे आपको दोबारा क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर पूछ रहा है कि क्या आपको अपना voter id card नंबर पता है। अगर पता है तो यस करेंगे, अगर नहीं पता है तो नो करेंगे। दोस्तों एक से ज़्यादा voter id card अगर आपके पास है तो आपको अगर नंबर नहीं पता तो अगर आप रिकॉर्ड यहाँ से सर्च करेंगे तो आपको रिकॉर्ड नहीं मिल पाएगा सारे के सारे। तो उसके लिए आपको एक ट्रिक और यूज़ करनी है, इसको आप एज it is रहने देंगे, आपको क्लोज नहीं करना एप्लीकेशन को। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है और आपको सबसे पहले गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है वोटर कार्ड। जैसे आप सर्च करेंगे यहाँ पर देखिएगा सबसे पहली वाली जो वेबसाइट है N V S P dot in, W W W dot N V S P dot in, आपको इस वेबसाइट के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने इस तरीके से ऑप्शन आएगा वेबसाइट का। तो आप नीचे आएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कि सेकंड नंबर का जो ऑप्शन है यहाँ पर सर्च इन इलेक्ट्रॉल रोल पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने एक नया पेज खुलकर आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपको सबसे पहले अपना नेम को सर्च करना है, उसके बाद आपको यहाँ पर अपने फादर का नेम सर्च करना है और उसके बाद जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। जेंडर में मेल है फीमेल है आप अपने हिसाब से इसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपके सामने आपका डिस्ट्रिक्ट आएगा, उसके बाद आपके सामने आपका राज्य आएगा, तो आप अपना राज्य को सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए हम अपना स्टेट को सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने कर लिया है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट को आप यहाँ पर चूज़ कर लेंगे। जैसे डिस्ट्रिक्ट चूज़ करेंगे उसके बाद जो भी आपकी विधानसभा है या फिर आपका ब्लॉक है आप यहाँ पर उसको सेलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद जो भी यहाँ पर कैप्चा आपको दिख रहा है आपको कैप्चा एंटर करना है और उसके बाद सर्च पर क्लिक करना होगा। अब दोस्तों सर्च करते ही यहाँ पर देखिएगा रिकॉर्ड आ चुका है और टोटल मेरे नाम से तीन voter id card बने हैं। तो यहाँ पर जो है सारे के सारे जो भी तीन voter id card है इनमें से मुझे दो को यहाँ पर जो है डिलीट करना पड़ेगा। तो अब हमें हमारा voter id card नंबर पता चल चुका है। यहाँ पर देखिएगा ईपिक नंबर जो है ये हमारा voter id card नंबर है। तो चलिए हम यहाँ पर सबसे पहले पहले वाले को कॉपी करते हैं। अब हम दोबारा से क्या करेंगे, जो भी हमारा एप्लीकेशन था अब हम यहाँ पर वापस आ चुके हैं। अब हम दोबारा नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमको एंटर करना है ईपिक नंबर और हमने इसको पेस्ट कर लिया है और फेच डिटेल पे हम क्लिक करेंगे और जैसे हम फेच डिटेल पे क्लिक करेंगे आपके सामने आपका voter id card का डिटेल्स आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे अब यहाँ पर पूछ रहा है कि क्या आपको करना है, तो आपको तीन अलग अलग ऑप्शंस यहाँ पर दिख रहे हैं। तो हमें बीच वाले ऑप्शंस को क्लिक करना है, डिलीटेशन ऑफ ऑन नेम, यानी कि हमें अपना खुद का voter id card को डिलीट करना है इस लिस्ट से। तो हमने नेक्स्ट करना है। उसके बाद जैसे आप नेक्स्ट करेंगे उसके बाद आपके सामने एक और पेज खुलकर आएगा और आपको दोबारा से नीचे आना है और यहाँ पर आप देखेंगे कि आपकी डिटेल्स आएगी। दोबारा से आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने एक और पेज खुलकर आएगा। तो यहाँ पर आपके सामने जो भी ऑप्शन है आप सेलेक्ट कर लेंगे। हमारे duplicate हैं यानी कि हमारे एक से ज़्यादा voter id card बने हैं, तो यहाँ पर हम जो है duplicate पे क्लिक करेंगे। अब नेक्स्ट पर दोबारा क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर आ चुका है और आपको सबसे पहले अपना नेम यहाँ पर फुल नेम टाइप करना है और अपना प्लेस को आप अपने जो भी सिटी है आपकी आप यहाँ पर उसका नाम डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको डन पर क्लिक करना है। डन पर क्लिक करते ही यहाँ पर देखिएगा आपके सामने form 7 का दोबारा रिव्यू आएगा, तो आप एक बार अच्छे से चेक कर लेंगे और उसके बाद आप यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक करेंगे। जैसे आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आप देखिएगा आपका ये डिलीट हो चुका है। आप चाहे तो इसका एक स्क्रीनशॉट भी रख सकते हैं। चलिए हम ओके कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिएगा इसी तरीके से अगर आपके एक से ज़्यादा voter id card हैं तो आपको इसी तरीके से डिलीट करना है। I hope दोस्तों आप समझ पाए होंगे कि कैसे आपको duplicate voter ID card को delete करना है, remove करना है। और दोस्तों इसके अलावा हमने voter id card पर बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं। अगर आपको वीडियोस देखनी है तो आपको बहुत सारी वीडियोस के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उन वीडियोस को ज़रूर देख लीजिएगा। और दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ comment करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कर दें। और हाँ दोस्तों, ऐसे इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी तरफ से ऐसे इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो देखने को मिलती रहे।